अगर किसी पेशेट ने इंप्ल कराया है तो प्रेगनसी के समय उस से उस पर कोई फरता क्योंकि जिस तरह का नॉर्मल जो ब्रेस्ट में चेंजिसves पाया वो प्रेगनसी नॉर्मल ही होते हैं क्योंकि हमारा implant pregnancy के changes को interfere नहीं करता क्योंकि उसका plane ही different होता है मसल के पीछे डालते हैं और pregnancy के जो भी changes होते हैं वो glands के अंदर होते हैं अगर implant sub glandular है तभी उसके around एक layer बन जाती है जो की एक fibrous layer होती है जो कि natural pregnancy के जो changes होते हैं उसमें इंटरफेर नहीं करता इसलिए implant अंदर होने से pregnancy होने से कोई